जय हिंद दोस्तों, ALL INDIAN JOBS में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं SSC के अंतर्गत आपकी ये भर्ती निकल के आ चुकी है SSC Stenographer की, जिसमें आपको ग्रेड बी सॉरी सी और डी दोनों की भर्ती होने वाली है। जिसमें हम बात करेंगे इसमें टोटल आपको भर्ती की पोस्ट है जो आपको 2006 पोस्ट पर यह भर्ती होने वाली है। अगर आप सिंपली ट्वेल्थ पास हैं, अगर आप ट्वेल्थ पास है, बिहार बोर्ड हो या यूपी बोर्ड हो या झारखंड बोर्ड, किसी भी भारत के मान्यता संस्था से आपने ट्वेल्थ पास की है तो अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। आगे चलते हैं, इसके जो फी चार्ज है आपको सौ रुपये लगेंगे। अगर आप फॉर्म फिल करते वक्त किसी प्रकार का मिस्टेक कर देते हैं या गलती कर देते हैं तो आप सुधारेंगे, उसके लिए आपको दो सौ रुपया चार्ज देना पड़ेगा फर्स्ट बार। अगर दोबारा बार आप सुधारना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपया चार्ज देना पड़ेगा। इससे मैं बता दूं, जब भी फॉर्म को फिल करें आप एक बार ही फॉर्म को फिल करें, अच्छी तरीके से ध्यान, थोड़ा समय दे लेकिन अच्छी तरीके से फिल करें कि गलती हो जाने की वजह से आपको एक्स्ट्रा पैसा भी पे करना पड़ता है और साथ ही आपको टाइम भी लॉस होता है। तो ये बात ध्यान रखें। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एक एक डिटेल्स के साथ। सिंपली ट्वेल्थ पास होना चाहिए आपको भारत के किसी भी मान्यता से। तो चलिए आगे की एक एक डिटेल्स ध्यान करें, कहीं भी डाउट हो कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो मेरे प्यारे भाइयों, ये ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है, इसी के रिगार्डिंग हम बात करने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले आपको दिखला दें, यहाँ पोस्ट का नाम दिख जाएगा, Stenographer ग्रेड सी और डी दोनों की भर्ती होने वाली है, ठीक है। जिसमें आपको अप्लाई डेट ऑनलाइन आपको रखा गया है छब्बीस सात दो हज़ार चौबीस से लेकर सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है ना। मैंने ऑलरेडी इसकी सारी चीज़ हाईलाइट कर चुका है, मैं इसको कलर चेंज कर दूँ इसलिए ग्रीन ग्रीन था, ठीक है ना। तो आपको अब रेड देखने में ठीक रहेगा। छब्बीस सात दो हज़ार चौबीस से लेकर सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस तक ये अप्लाई होने वाले हैं, ठीक है। लास्ट डेट भी मैं बता दिया आपको। अगर आपको फी में किसी प्रकार का पेमेंट फंस जाता है उस टाइम आपको लास्ट डेट आपको रखा गया अठारह आठ तक आप फी पेमेंट कर सकते हैं, वरना अगर आप इस डेट के अठारह आठ को फी पेमेंट नहीं करते हैं तो आपकी फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होगी। आगे चलते हैं, आगे बात करेंगे कलेक्शन की। जो कलेक्शन का डेट रखा गया आपको सत्ताईस आठ दो हज़ार चौबीस को लेकर और अट्ठाईस आठ दो हज़ार चौबीस, आपको टोटल अट्ठाईस, सत्ताईस और अट्ठाईस दो दिन ही आपका कलेक्शन चलेगा। फर्स्ट कलेक्शन जो आपको इसी में कलेक्शन कर लेना है। फर्स्ट बार कलेक्शन करिएगा तो दो सौ रुपये चार्ज लगता है, अगर आप दूसरा बार कलेक्शन करिएगा तो पाँच सौ रुपये चार्ज लगता है। इसलिए आपको मैं पहले बता चुका हूँ, कलेक्शन की ऐसी नौबत ना आने दें। पेमेंट चार्ज सौ रुपया है, सौ रुपये में ही अच्छा से फॉर्म को फिल कर दे, ठीक है ना।
चलिए आगे बात करते हैं, इसके जो आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है ये अक्टूबर और नवंबर में आपका होने वाला है। कब होने वाला है? अक्टूबर और नवंबर में आपका एग्जाम हो जाएगा, कंडक्ट करा लिया जाएगा। तो चलिए आगे की ओर चलते हैं, इसलिए फॉर्म निकल के आ चुका है तो आपके पास समय भी बहुत कम है। अब नंबर ऑफ वैकेंसी आपको यहाँ दिखा दे, आपको नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ दिख जाएगा। टोटल आपको 2006 पोस्ट पर भर्ती होने वाली है। आप इसे अप्लाई करें, आपका सिलेक्शन जरूर होगा। और साथ ही मैं बता दूं आपको वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें, इसलिए कि हर इसकी छोटी बड़ी अपडेट आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। आगे चलते हैं। तो मेरे प्यारे भैया अब बात करने वाले हैं हम आपको एज के रिलेटेड। एज जो आपको काउंट किया जाएगा 1/8/2024 के अंतर्गत ही आपको एज काउंट किया जाएगा, जिसमें आपको ग्रुप सी की जो भर्ती अगर आप करना चाहते हैं स्टेनोग्राफर की, जिसमें आपको 18 से 30 एज रहने वाला है, ठीक है। और इसका एज जो काउंट होगा 1/8/2024 से ही काउंट होगा। और आपको बता दूं कितने से कितने डेट को आपके बीच रहना चाहिए, ठीक है ना। ये हम बता रहे हैं जो आपको जनरल कैटेगरी की बता रहे हैं, जिसमें अगर आप एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं तो आपको एज में छूट मिलेगा। तो 18 से 30 हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और यही बात कर ले अगर आपका दो आठ दो हज़ार सॉरी दो आठ उन्नीस सौ चौरानवे से और एक आठ दो हज़ार छः के बीच है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यही अगर आप एस सी एस टी हैं, ओ बी सी हैं तो एस सी एस टी को 5 साल एक्स्ट्रा छूट हो जाएगा तो 18 से 35 साल, ओ बी सी हैं तो 3 साल छूट मिलेगा तो 18 से 33 साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी की बात कर ले, जिसमें आपको 18 से 27 वर्ष रखा गया है। इसका भी एज आपको आठ दो आठ उन्नीस सौ संतानवे से शुरू होना चाहिए और आपका लास्टली 1/8/2006 के बीच होना चाहिए। इन दोनों के बीच है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी अगर आप एस सी एस टी हैं तो 5 साल इसमें और जुड़ जाएगा तो 27 और 5 32 साल हो जाएगा, अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी वाले को आपको 18 से 30 साल रखा गया है। यहाँ मैंने ऑलरेडी इसको मेंशन कर दिया है, हाईलाइट कर दिया है कि एज किसको कितने छूट मिलेगा। और यहीं अगर आप डिपार्टमेंटल हैं और एक्स सर्विसमैन हैं, पी डब्ल्यू हैं तो आपके लिए यहाँ मेंशन किया गया है, आप इसे देख सकते हैं और आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे चलते हैं मैं नेक्स्ट के लिए। तो फ्रेंड अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन आपको सिंपली ट्वेल्थ पास रखा गया है। अगर आप भारत के किसी भी मान्यता से प्राप्त यूनिवर्सिटी से हो, आपने पास किया है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ देखिए यहाँ साफ साफ बोला गया है कि आपका एनी रिक्वायरमेंट बोर्ड, आपको किसी भी बोर्ड से अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, लेकिन आपको 17/8/2024 से पहले अप्लाई से पहले आपका ट्वेल्थ पास कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपका ट्वेल्थ पास कंप्लीट नहीं है तो आपको प्रॉब्लम आ सकती है, फॉर्म नहीं डाल सकते। लेकिन आपने ऑलरेडी पहले ट्वेल्थ पास कर लिया है तो आप अप्लाई कर, लगभग सारे दोस्तों का रिजल्ट आ चुका होगा और आपका एज भी हो चुका होगा अठारह प्लस, तो आप जरूर अप्लाई करके जाइए। ये हमसे रिक्वेस्ट है और साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए।
अब हम बात करने वाले हैं आपका फॉर्म फी के चार्ज के बारे में। जैसे कि बता दूं मैं यहाँ ओबीसी, एससी, एसटी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी, यही तीन कैटेगरी की बात करते हैं। तो सबसे पहले बता दें जो आपको फीस सौ रुपये चार्ज लगने वाला है, आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और यूआर कैटेगरी, जनरल कैटेगरी के और ओबीसी कैटेगरी के आपको मेल कैंडिडेटों को आपको सौ रुपये पेमेंट चार्ज लगने वाले हैं। मैंने यहाँ ऑलरेडी हाईलाइट कर चुका है, ठीक है ना। अगर आप फीमेल हैं, एससी हैं, एसटी हैं, एक्स सर्विसमैन है, तो आपका कोई भी चार्ज, पेमेंट चार्ज नहीं लगने वाला है। ये आप ध्यान रखें, इसमें कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाला है, ठीक है। और आपका कोई चार्ज भी नहीं लगेगा, तो इसलिए आपको चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप फॉर्म में किसी प्रकार मिस्टेक करते हैं तो आपको ये गलती भुगतना पड़ेगा। इसलिए आप फॉर्म को अच्छी तरीके से फॉर्म को फिल करें। पेमेंट को लास्ट पेमेंट करने का अठारह आठ दो हज़ार चौबीस तक ही आपको पेमेंट कर लेना होगा। फिर अब यही बात कर ले, आपको कलेक्शन की डेट की जो रखा गया आपको सत्ताईस आठ दो हज़ार चौबीस रखा गया है और अट्ठाईस आठ दो हज़ार चौबीस, इसी दो दिनों के भीतर आपको करेक्शन कर देना है। फॉर्म में किसी प्रकार का फॉर्म फिल करते वक्त आपको किसी प्रकार मिस्टेक हो जाता है या गलती हो जाती है तो आपको ये डेट दिया जाता है कि आप इसे कलेक्शन कर ले, सुधार ले। वरना नहीं सुधारते हैं तो आपको बाद में जाकर बहुत परेशानी को झेलना पड़ेगा और आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाएगा। और आपका जब अगर सारे क्वेश्चन सारे क्वालिफाई करने के बाद भी अगर आपने गलत कर दिया तो आपको रिजेक्ट हो जाएगा और आप बाहर चले जाइएगा मेरिट लिस्ट से। और यही बता दें आपको यहाँ साफ साफ आपको बोल दिया गया, आप फर्स्ट बार चेंज करेंगे तो आपको दो सौ रुपये पेमेंट चार्ज लगना पड़ेगा और यहाँ दूसरा बार अगर आप चेंज करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपया पेमेंट चार्ज देना पड़ेगा चेंज के लिए, ठीक है। और फॉर्म फिल करने के लिए आपको कितना देना पड़ेगा, ओनली फॉर सौ रुपया देना पड़ेगा। लेकिन चेंज के लिए आपको दो सौ और फिर आपको रीचेंज फिर दूसरा बार चेंज करेगा तो आपको पाँच सौ रुपया देना पड़ेगा। ये आप बात ध्यान रखें, इसलिए गलती ना करें। एक और बात आपको यहाँ बता दूं, अगर आप exam सेंटर यहाँ देखेंगे, आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं, आपको यहाँ राज्य का नाम दिया गया है और अपना सेंटर देख सकते हैं। देखिए बिहार और यूपी वाले के लिए आपको यहाँ दिया गया है, इतने सेंटर पर आपकी होंगे, ठीक है ना। तो आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं जरूर कमेंट करके बताएं और साथ ही बता सकते हैं कि आप अपना देख सकते हैं किस राज्य में कितना आपको कहाँ कहाँ सेंटर दिया गया है, ठीक है ना। ये आप यहाँ देख सकते हैं। चलिए आगे की ओर चलते हैं। अब बात करने वाले हैं आपको एग्जाम में जो आपके क्वेश्चन रहेंगे वो किस प्रकार रहने वाले हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले बता दें आपको जनरल इंटेलिजेंस से जो रहने वाला है रीजनिंग से क्वेश्चन पचास क्वेश्चन रहेंगे और पचास मार्क्स के होंगे, जो प्रत्येक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहने वाला है, ठीक है। जनरल अवेयरनेस से जो क्वेश्चन रहेंगे मतलब जीके से जो क्वेश्चन रहेंगे पचास क्वेश्चन है पचास मार्क्स के, और इंग्लिश लैंग्वेज से जो आपको क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, वो आपको सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के होंगे, ठीक है। और यही बता दें आपके पास समय आपको दो घंटे रहेगा, मतलब टोटल दो सौ क्वेश्चन रहेंगे, आपके पास समय आपको एक सौ बीस मिनट ही रहने वाला है। तो ये आपको ध्यान देना होगा कि समय बहुत कम मिलेगा और आपको अच्छा खासा इसमें क्वेश्चन भी करना होगा। और यही बात करें अगर आप हैंडीक्राफ्ट हैं, किसी प्रकार का अगर आप विकलांग हैं तो आपके लिए चालीस मिनट एक्स्ट्रा समय आपको दिया जाएगा, ठीक है ना।
ये आपको साफ साफ मेंशन कर दिया पैराग्राफ 7.1, 7.2, 7.3 से बिलोंग करता है। मैं उसको ऑलरेडी पढ़ चुका हूँ, बता चुका हूँ, बता दूंगा, बता दिया आपको। किसी प्रकार का हैंडीक्रैफ्ट है या किसी प्रकार का आपको त्रुटि है तो आपका शरीर में, हाँ, उसका सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है, तो ही आपको ये छूट मिलेगा। ऑटोमेटिक आपको समय में वृद्धि वहाँ देखने को मिल जाएगा। निगेटिव मार्किंग की बात करें तो आपको 0.25 आपको निगेटिव मार्किंग देखने को मिल जाएगा। और हाँ, एक और बात, गलत क्वेश्चन ना करें, ये आपसे रिक्वेस्ट है कि जो आप गलत करेंगे तो आपको आने वाले समय में बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़े, इसलिए कट ऑफ में बहुत एक एक मार्क्स बहुत ही मायने रखता है। तो फिर अब बात करते हैं स्किल टेस्ट की। स्किल टेस्ट में हम बात करने वाले हैं आपको, जैसे इंग्लिश का स्किल जब टेस्ट होगा, आपको स्टेनोग्राफर का जो स्किल टेस्ट होता है, जिसमें आपको दिया जाएगा 50 मिनट का समय दिया जाएगा आपको जनरल स्टूडेंट को। अगर आप हैंडीक्राफ्ट हैं पैरा, तो उसके लिए आपको 70 मिनट का समय दिया जाएगा, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना होगा कि आप अपना स्पीड अच्छा खासा बना कर जाएं। जो आपको, जो आपको पर वर्ड आपको दिया गया है, देखिए अस्सी, क्या बोलते हैं, अस्सी पर वर्ड आपको दिया गया है, जो अच्छा खासा स्पीड आप करके जाएं और आपका सिलेक्शन हो जाए। आगे की ओर चलते हैं। फिर आपको एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स दिखा दे। अगर आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड हो या वोटर आई कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, पासपोर्ट हो, ये सब आप यूज कर सकते हैं। जैसे कि ओरिजिनल आपके पास आईडी प्रूफ होना अनिवार्य है। यही आपको मेन आईडी प्रूफ होता है, जिससे आपको फॉर्म फिल करते वक्त भी आपको आधार कार्ड मांगा जाएगा या वोटर आई कार्ड नंबर मांगा जाएगा, ठीक है ना। इससे ही आपको सारा टेस्ट होना चाहिए। और जब भी आप एग्जाम देने जाएंगे तो आपको ये सब डॉक्यूमेंट्स चाहिए, इसलिए मैंने सबसे पहले आपको ये डॉक्यूमेंट्स दिखा दिया। आगे चलते हैं। अब इसको क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपको क्वालिफाई के लिए मार्क्स जो रखा गया आपको बता दें, यूआर कैटेगरी को आपको 30% मार्क्स लाना अनिवार्य है सीबीटी टेस्ट में। नॉर्मली आपको ये क्वालिफाई के लिए, ठीक है ना। ओबीसी की बात कर ले आपको 25% और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को भी 25%, अदर जो कैंडिडेट्स बढ़ते हैं उनको 20% मार्क्स लाना अनिवार्य है, तो आप सिंपली क्वालिफाई करेंगे, ठीक है ना। और इसके लिए जो कट ऑफ मार्क्स रहेंगे वो आपको फुली ऊपर से जो कट ऑफ मार्क्स आते हैं उससे बनेंगे। ये ओनली फॉर क्वालिफाई मार्क्स रखा गया। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। इससे हर जुड़ी खबर के लिए आप जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को जरूर बने रहें। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।